हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ भी होंगे। तो क्या हुआ ना, मैं कुछ दिन पहले मार्केट गई थी और मैं कढ़ाई लेके आई थी क्योंकि मुझे बर्तन का ना स्टोर करना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं कढ़ाई लेके आई थी तो बहुत दिनों से इसी तरीके से पड़ी हुई थी स्टैंड में। तो मेरे हस्बैंड देख के बोल रहे हैं, कढ़ाई लेके आई हूँ, इस पर बना कुछ नहीं रही हो। तो फिर मेरा भी मन कर दिया कि चलो भाई इसका उद्घाटन कर ही देते हैं। तो हमने सोचा कढ़ाई में कुछ क्यों नहीं मीठा बनाया जाए, स्टार्टिंग से पहले बार मैं उसको कुछ उद्घाटन में मीठा ही बनाऊँ। तो आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे का हलवा, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हमने आधा कप लिए थे गेहूँ का आटा और आधा कप हमने लिए हैं घी। तो घी में आप लोग को पता ही है कि घी में बहुत ज़्यादा हलवा अच्छा बनता है। तो जितना हम लेंगे आटा उतना ही हम घी लेंगे। यार बता नहीं सकती मैं, इतना ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है ना गेहूँ के आटे का हलवा। अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो आपको मैं बता नहीं सकती हूँ कि इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो जब घी गर्म हो गई थी तो उसमें हमने गेहूँ के आटा को ऐड कर दिए हैं। गेहूँ के आटे को ऐड करने के बाद बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि गैस की आँच एकदम स्लो रखिएगा, ना ही मीडियम रखना है ना ही हाई रखना है, स्लो रखना है। स्लो आंच पे धीरे धीरे इसको भूनना है। धीरे धीरे देखेंगे ना कि गेहूँ का जो आटे का कलर वो है ना धीरे धीरे चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। और बीच में इसको क्या है ना छोड़ना नहीं है, इसको इस तरीके से चलाते रहना, नहीं तो क्या बर्तन में नीचे पकड़ लेंगे, है ना। तो इस चीज़ का ध्यान देते हुए देख सकते हैं धीरे धीरे क्या होता है ना कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। देखिए इस तरीके से कलर चेंज हो, जब हम बना रहे थे तो बोले क्या बना रहे हो मेरे हस्बैंड, तो हम बोले हम स्टार्टिंग में कढ़ाई में नया कढ़ाई है हमारी, तो क्यों नहीं मैं कुछ इससे मीठा ही बनाऊँ, उद्घाटन इसका मीठा से करूँ। तो जब उन्हें पता चला ना कि मैं हलवा बना रही हूँ तो उनको हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है। ऐसे हमें भी बहुत ज़्यादा पसंद है और ख़ास करके गेहूँ के आटे का हलवा काफ़ी पसंद है हमें। इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि आप इस तरीके से अगर हम बनाते हैं गेहूँ के आटे का हलवा ना, तो आपको इस हलवा के आगे सारे मिठाई हलवा फीकी पड़ जाएँगी, इतना टेस्टी लगता है खाने में। तो देख सकते हैं धीरे धीरे क्या है ना कलर चेंज हो गया है आटे का। तो हमने लिए वन बाई फोर्थ कप चीनी, तो आप मीठा अपने हिसाब से रखिएगा, लेकिन ऐसे हमने लिए हैं वन फोर्थ कप चीनी लिए हैं। और चीनी डालने के बाद इस तरीके से मिक्स करेंगे। और पानी इसमें हमको लेना है जिस तरी जिस नाप कप से हमने लिए थे घी, तो उसी कप से हमें दो कप इसमें हमें पानी ऐड करना है। तो पहले तो चीनी को अच्छे तरीके से मेल्ट होने देंगे। तो देख सकते हैं धीरे धीरे चीनी जो पिघलना स्टार्ट हो गया है। तो आप ध्यान रखिए कि छोड़े ना। और इसमें उसी कप से जिस कप से हमने घी लिए थे, आटा लिए थे, उसी कप से हम इसमें दो कप पानी ऐड करेंगे। देख सकते हैं कि क्या ज़बरदस्त हलवा बन के तैयार होगा ना कि आप एक बार जिसे भी बना के खिला दोगे ना तो सच में बता नहीं सकते वो आपको कितनी तारीफ़ करेगा, इतना टेस्टी ये आपका हलवा बन के तैयार होगा।
तो बस इस तरीके से देख सकते हैं हमारा हलवा भी लगभग बन के एकदम से तैयार है और नई नई कढ़ाई का हमने मीठे से स्वागत उद्घाटन भी कर दिया, है ना। तो बस इस तरीके से देख सकते हैं, मैं अक्सर ऐसा कुछ करती हूँ, जैसे कढ़ाई, कुकर वगैरह कुछ लेके आती हूँ ना तो उसमें कोशिश करती कुछ मीठा ही स्टार्टिंग में बनाऊँ और मुझे बर्तन का स्टोर करना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। मैं कभी भी कहीं भी जाती हूँ तो कोशिश करती हूँ कि मैं अपने किचन के लिए एक बर्तन तो लेके ही आऊँ, इतना अच्छा लगता है हमको। तो देख सकते हैं धीरे धीरे हमारा हलवा जो है ना एकदम से बन के तैयार है। तो अगर आप लोगों को याद दिला दूँ कि अगर आप लोगों को आज की ये हमारी रेसिपी पसंद आ जाए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर शेयर करना ज़रूर करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देख सकते हैं गेहूँ के आटे का बहुत ही टेस्टी हलवा बन के तैयार है। तो अब इसको चलते हैं सर्व करने की बारी है। तो आप मेरे कहने से एक बार इस तरीके से ज़रूर से गेहूँ के आटे का हलवा बनाएं, जिसे नहीं भी पसंद होंगे ना हलवा गेहूँ के आटे का, वो भी बहुत ज़्यादा खुशी से पसंद से मांग मांग के खाएगा। तो आपसे बात करते करते ये आटा के हलवा बनके।